कि चलते इसी कड़ी में मैं आगे कोश्चेंज कर अit 7.5 तो 5 कर गोश्य। नमबर पार्स उप फ्रेक्षाल इंटीग्रेश्चर्ट के रीश्पेक्ट में कोश्चंज करना है कोश्चंज करे रहा है integration x dx अपॉण एक्स माइन बन का होल स्क्यर कने मैं 9 इसका आपको परिंटाइल करना नहीं के लिए पहले आपको को हम जो पता नहीं में तोड़ना होता है हमने बताया का से तोड़ते तोड़ते हैं है देखते रहे हिए यहां पे एक्सको डोग सब्सक्रिण का होवगो तो अब हम क्या करते हैं इसको मैंने बताया है थाब्दों को यहां पर लिखेंगे ए कि अपान यह नंबर एक्स माइनस वन ठीक फ्लस बी एक्स माइनस वन का होल स्क्वेर प्लस सी एक्स प्लस टू ठीक समझवा रहा है बार अब यहां पर कोश्चन्स को हम क्या करते हैं हमने बताया था निच्चल नंबर से इसको डिवाइड कर देते हैं डिवाइड करने पर हमाई पहुंचेगा एक्स इक्स एक्स माइनस वन और एक्स प्लस टू ठीक समझारी बात बी के साथ प्लस बी के साथ एक्स प्लस टू ठीक प्लस सी के साथ एक्स माइनस वन का होल स्क्वार ठीक यह आ गया अब यहां पर हम क्या गरेंगे हमने क्या था था किसी एक को पहले जीरो बना लेते हैं जीरो बनाने के मतलब यह हैं हमने यहां पर रिखा इसको यहने की देखो एक्स प्लस टू इकल टू जीरो तो एक्स इकल टू माइनस वन माइनस टू हो जाएगा माइनस टू इसमें रख देते हैं तो क्या हो जाएगा यहां पर देखे माइनस टू इकल टू यहां पर रखेंगे जीरो हो जाएगा तो 0 प्लस यहां पे रखेंगे 20 हो जाएगा तो हैं पे 20 प्लस C में रखेंगे तो है पे minus 2 minus 1 3 minus 3 का ऊबवार्स को ह leaking 9C तो यहांनी की C equal to minus 2 upon 9 यहां घ्रेश है आप क्या करेंगे एक बार उसके value रख लेते हैं दूसरे की यहाँ पर x-1 की रखते हैं ठीक, यहाँ पर रखेंगे x-1 equal to 0, तो x equal to 1, ठीक, ज़ाथ रखने, तो यहाँ पर क्या करेंगे, वह इलू रखेंगे तो होई पास देखें, यह नंबर 0 हो जाएगा, यह 0 हो जाएगा, यह 0 हो जाए, बी की विलू निकाल आएगे, तो यहाँ पर किदर रखने हैं तो इहां पर वान इसकी जगह पर क्या हो जागा प्लस भी कि थिश्विए ब्राबर में है प्लस नहीं ब्राबर ठीक क्तो वान उपन फिरी यह दोनों वैलू आगे अब हमारे पास a की value निकालने है a की value निकालने के लिए आपको multiply कर साहरा लेने पड़ेगा पूरे compare करेंगे question का तभी निकल सकता है ठीक अब हम आयते हैं इस पे तो हमरे पास देखो यहां पर क्या करेंगे कि यहां पर क्या करना होता है इसको और में खाली दो निकाल लेते हैं कि वहारे पास हाई है इसको निकलेगा प्लस का यहां से ए a तो A प्लस C इकोल टू 0 जननी कि A बराबर माइनस C तो A की वैदू कितनी है एक की वैदू सी की वैदू है माइनस 9.2 तो एक वैदू हो जाएगी A बराबर पे 2 उपान 9 एठीक इसको रफ कर देते हैं उपर कोश्चन वाल करिएगा कि यहां पास यहां तक देते हैं क्या ही थी यह उकल टू माइनस टू अपान नाइन यहां पे रखेंगे तो यह कोश्चन बन जाएगा हमारे पास माइनस टू अपान नाइन ब्रैकेट में एक्स माइनस वन प्लस वन वाई थी ब्रैकेट में वन अपान एक्स माइनस वन का होल स्क्राइड ठीक है अगला बन जाएगा माइनस नहीं प्लस टू अपान नाइन वन अपान एक्स प्लस थी टू सोरी ठीक है यह कर देंगे इसको स्वाल्व कर देंगे इंटिगरेशन करेंगे तो इसका इंटिगरेशन इंटिगरेशन माइनस टू अपान नाइन बाहर आ गया यहाँ पर वन अपान एक्स का सिधे वन अपान एक्स का लाग कि मॉर्ड एक्स थीक थीक है मॉड एक्स प्लस वन बाइ थी इसका होल उसको ठीक यह जाएगा ध्यान रखिएगा प्लस इस वालेगा टू अपान नाइन मॉड एक्स प्लस टू प्लस सी डाइट में ने कर दिया ध्यान रखिएगा अच्छा कोश्चन से आप लोगों नहीं सब्सक्राइब पूशिएगा आगे देखेगा मेरी वीडियो ध्यान रखिएगा धन्यवाद पार्ट इंटिगरेशन का कोश्चन नमबर 9 करा रहा हूं 9 कोश्चन नमबर वी इंप्रेटन कोश्चन से जिसमें फेक्टर्स करने हैं आपको फेक्टर्स करने आपको कोश्चन कहरा है 9 इंटिगरेशन 3x प्लस 5 ब्रैकेट बंद इसके हमें फेक्टर करने के बाद यह भी लगाएंगे बीसी वाला ठीक तो सब्सक्राइब कोश्चन को इसी लिखते हैं ठीक लेट करके लिख लेते हैं कोई नहीं लेट 3x प्लस 5 ठीक है अपान इस वाले में x कमन ले लिया x2 x2 कमन लेने पर x-1 बच जा रहा है सेकेंड में प्लस सेकेंड में माइनस वन कमन ले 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 हैं तो क्या होचेगा x-1 ठीक है अब यहाँ पर इसी को हम इसे लिख से यहाँ पर हम कोश्चन को नीचे फिर उताल लेते हैं इसे 3 x square x plus 5 नीचे इसको लिया x-1 फिर x square minus 1 ठीक है अब इसको फिर से हम factorization कर देते हैं कैसे 3 x plus 5 upon x-1 x plus 1 x-1 ठीक एक बब प्लस माइनस अब देखें यह square हो जागा क्या हो जागा यहाँ पर देखें 3 x plus 5 upon x plus 1 फिर x-1 का whole square ठीक यह बन गया अब यहाँ पर यह बनने के बाद यह question proper बनने के बाद इसमें a plus b लगा देते हैं तो यहाँ पर हम question लिख देते हैं 3 x plus 5 upon x plus 1 फिर x-1 का whole square ठीक है यहाँ पर question solve करते हैं a upon x plus 1 plus square है तो यहाँ पर b upon x-1 plus c upon x-1 का whole square समयारी बात आगे चल दें अब यह questions हमारे पास हो गया अभी रूप तयार कर रहे है questions को तयार कर रहे है questions को कैसे करना है अभी solve करने की तरीका नहीं questions को तयार करना है ठीक है जैसे आप building बनाते है बिल्डिंग बनाना में new वह सो भरते हैं इसे building बना रहे हैं भी तो ठीक है अब है क्या करना है हमने कहाता है नीचे वाले नंबर से denominator से पूरे को multiply कर देंगे multiply करेंगे तो यह number गायब हो जाएगा क्या बचेगा अपर 3x plus 5 equal to इस number को multiply करेंगे तो क्या बचेगा a के पास यहाँ पर एक plus है तो minus का बचेगा पूरा minus 1 का whole square ठीक है फिर plus b के साथ में x plus 1 और x minus 1 दोनों बचेगे c के साथ में x plus 1 ठीक यह बचेगा यह हो गया अब हमें क्या निकालना है value निकालने a b c की A, B, C की value निकालने के लिए हम निकालता है, जो factors होगा, हमने क्या बोला था आप लोगों से, जो factors होगा, उसके equal कर लेते हैं, सबसे पहले, कुछ value निकाल लेते हैं, उसके बाद, आगे compare करते हैं, ठीक, सबसे पहले, जितनी value हो सकेंगे, factor बढ़ाबार 0 रखने के बाद, यह 0 और यह 0, यहाँ पर यह आ जाएगा, तो आया 2C, इसलिए C equal to 4, ठीक, समझे बाद, आप यहाँ पर रखेंगे, x equal to minus 1, x equal to minus 1 रखेंगे, तो यह term 0 हो जाएगा, यह term 0 हो जाएगा, ठीक, यहाँ minus रखेंगे, 0, minus रखेंगे, 0, क्योंसे 0 होता है, हमने बता है, आप ल वो समझे आप लोग ने, तो फिर बड़ी प्राब्लम हो जाएगे, questions बहुत lengthy हो जाएगे, बहुत time taking questions हो जाएगे, time taking questions नहीं करना, आपको time save करना है, ठीक, इसलिए questions को direct करना, ठीक, यहाँ पर हमने रखा, यहाँ पर रखेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus 3 plus 5 equal to, देखे, minus 1 रखेंगे, तो यह minus 1, minus 1, minus 2 हो जाएगा, यह 0, यह 0, तो यहाँ पर हुआ, 2 का whole square, 4A, यहाँ पर यह बचा, 2 equal to 4A, इसलिए, A equal to 1 by 2, ठीक, आप C की value निकालने के लिए, आपको क्या करना है, square देखना है, C वाले के साथ, यहाँ पर क्या है, हमाँ वाले किसे क निकालने, B की रहेगी, B के साथ, यहाँ पर देखे, इस नंबर को, इस n नंबर के multiply करेंगे, इस नंबर को, इसके साथ, multiply करेंगे, तो, x square आजाएगा, यहां से, x square आएगा, कहने कि, यहाँ पर x square नहीं ए समझे नहीं, किदर नहीं, बोल दिया, हमें compare करना होता है, इतना इधर नमबर है उसका, तो इधर हमारे पास x-square आएगा ना, x-square आएगा, हाँ यर ना, x-square आ रहा, आले भई, इसका इस-square खोलेंगे, x-square होगा, इसमें x-square होगा, नहीं हुगा न, x-square इसमें नहीं, हैं? नहीं, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है इसमें X square होगा इसमें X square होगा तो यहाँ पे A plus B बराबर 0 तो यहाँ पे आजाएगा हमारे पास A plus B बराबर 0 इसलिए A बराबर माइनस B इसलिए तो क्या हो जाएगा B बराबर माइनस 1 by 2 यह answer आगे यह हमारे पास answer में यहाँ पे लिख लि वन बाइटू ए भी बराबर माइनस वन वाइटू एंड सी बराबर aal थर यह कोशन्स करने गभाद यह नीची यह वर प्रढ़ आ वाध कोशन्स वॉल्ब कर लिया यहां तो यहां पैनों देखें इस कप नहीं पम्राइबर था तो सिक अपान 2, 1 अपान कितना, 1 प्लस X, ठीक है, प्लस B की वेलू, माइनस 1 बाई 2, तो माइनस यहाँ पे, 1 अपान 2, 1 अपान X माइनस 1, ठीक है, फिर C की वेलू, प्लस C, अनिकी 4 उपर, नीचे, X माइनस 1 का, होल स्क्वार, ब्रैकेट बंद, बाहर, DX, यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक, DX, अब जा करते हैं, इंटिकरेशन को हम अंदर भेज देते हैं, तो इंटिकरेशन को अंदर भेजेंगे, तो अंदर इसे आएगा, 1 बाई 2 बाहर आ गया, तो 1 अपान X प्लस 1, DX, ठीक है, समझा रहा, फिर इसके साथ, माइनस 1 बाई 2 बाहर, इंटिकरेशन, 1 अपान X माइनस 1, DX, ठीक है, फिर प्लस 4 बाहर, इंटिकरेशन, 1 अपान X माइनस 1 का होल स्क्वेर, DX, ठीक है, समझा रहा है, यह कोश्चन समय पास, यहां से बना अध्यान रखेगा, इस को हमने यह लिखा, अब इस कोश्चन को मैं इंटिकरेट करना है, इंटिकरेट 1, 1 अपान X प्लस 1 हो जाता है, मॉड, लॉग, मॉड के अंदर, X प्लस 1, ठीक, माइनस 1 वाई 2, इधर, फिर, मॉड, यहां पे, लॉग, मॉड, X माइनस 1, ठीक, फिर, माइनस यहां पे आ जागा, यह स्क्वेर है, तो यहां पे, 4 अपान X माइनस 1 प्लस C, दियान रखेगा, इसको इसके नीचे कर सकते हैं, क्योंकि 1 बाई 2, 1 बाई 2 बराबर हैं, तो यहां पे लिग लिएते हैं, 1 बाई 2, लॉग, मॉड के अंदर, X प्लस 1 अपान X माइनस 1, मॉड 1, माइनस 4 अपान X माइनस 1, इसको ब्रैकेट में डालना चाहें, डाल सकते हैं इसे, प्लस C, यह आंसर हो गया, बहुत अच्छा कोश्चन से, कंसेप्ट लाइन बाई लाइन करिए, एक स्टेप बाई स्टेप करिए, कोश्चन्स आसान हो जाएगा, नहीं तो लेंधी हो जाएगा, कोश्चन्स देखते रहें, मेरे वीडि जो नहीं है, पूशे, कमेंट करिए, धन्यवाद,